नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर। साथियों, यहाँ पर मैं रीट भर्ती 2018 में Waiting List के माध्यम से चयनित हुए सभी अभ्यर्थियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आया हूँ। और जिस प्रकार से मैंने आप सभी से कहा था कि जैसे ही मुझे जिलेवार काउंसलिंग डेट एवं डीवी डेट की जानकारी मिलेगी, मैं आप सभी को यूट्यूब वीडियो के माध्यम से एवं Telegram Channel के माध्यम से समस्त जानकारियाँ प्रोवाइड करता रहूँगा। तो तो मैंने उसी संदर्भ में ये वीडियो बनाया है कि किस किस ज़िले की डीवी डेट क्या है और काउंसलिंग डेट क्या है। तो यहाँ पर मैं आप सभी को ज़िलेवार जितनी जानकारियाँ मुझे मिली हैं, सभी जानकारियों को कलेक्ट करके यहाँ पे मैं आपको प्रोवाइड करने वाला हूँ। तो इसके लिए आप सभी जिस जिस ज़िले से आपका चयन हुआ है और उस ज़िले की जानकारी आपको कहाँ से मिलेगी, ये जानकारी मैं आपको यहाँ बताऊँगा। तो यहाँ पर आप वीडियो के अंत तक बने रहिए। सबसे पहले यहाँ पर आप देख लीजिए, राजस्थान हाईकोर्ट जिला जजों के लिए पिचासी पदों पर भर्ती का विज्ञापन जारी हुआ था और उस संदर्भ में एग्ज़ाम फॉर्म भरने की जो अंतिम तिथि है 27 फरवरी 2021 है। अब इसके बाद में रीट वाले अभ्यर्थी, इनके लिए एक खुशखबरी ये है कि जो नई वैकेंसी आई है रीट भर्ती 2021 में, उस भर्ती वाले अभ्यर्थियों के लिए यहाँ पर एक अच्छी खबर ये है कि रीट भर्ती में 1820 शिक्षकों के नए पदों को मंजूरी मिली है। और ऐसा क्यों हुआ है? थर्ड लैंग्वेज के रूप में यदि किसी भी विद्यालय में 10 से अधिक विद्यार्थी हैं तो उनके लिए एक शिक्षक अतिरिक्त रूप से लगाया जाएगा। और इसी कारण यहाँ पर राजस्थान में 1820 शिक्षकों के लिए अतिरिक्त पदों की मंजूरी दी है। तो संभवतया ये पद भी रीट भर्ती 2021 में जुड़ने की संभावना है। और इसके चलते जिस प्रकार से इकतीस हज़ार प्लस एक हज़ार पदों का मंजूरी देना पिछली बार एवं आज वापस से 1820 पदों को मंजूरी देना, इस प्रकार से लगभग चौंतीस हज़ार पद हो चुके हैं। और दोस्तों यकीन मानिए, इन पदों में बढ़ोतरी होकर लगभग फोर्टी टू थाउजेंड पद हो जाएँगे। मतलब कि ये भर्ती जब तक पूरी होगी लगभग बयालीस हज़ार पदों पर इस भर्ती की पूर्णता संपन्न होने की संभावना रहेगी। इसके बाद में यहाँ पर अगली इन्फॉर्मेशन है कि REET-2018 की Waiting List में तीन हज़ार चार सौ नवासी अभ्यर्थियों को दी पोस्टिंग। हालाँकि यहाँ पर सेंटेंस में थोड़ी त्रुटि हुई है पत्रकार पत्रकार गणों से, लेकिन यहाँ पर सिर्फ इस संदर्भ में कहा गया है कि तीन हज़ार चार सौ नवासी अभ्यर्थियों को जिनका कि संपूर्ण राज्य के विभिन्न जिलों में चयन हुआ है, उनको 9 फरवरी, स्पष्ट तौर से कहा है दोस्तों कि 9 फरवरी तक सभी अभ्यर्थियों को ज्वाइनिंग प्रोवाइड कर दी जाएगी, ऐसा सरकार का आदेश है। इसमें बांसवाड़ा जिले के बारे में देख लीजिए, बांसवाड़ा में निवासी अभ्यर्थियों को चयन हुआ है और उनकी जो काउंसलिंग डेट है उसके बारे में आप यहाँ जान लीजिए कि उन अभ्यर्थियों को काउंसलिंग हेतु पाँच व छः फरवरी को काउंसलिंग कैंप का आयोजन किया जाएगा और उससे पूर्व सभी अभ्यर्थियों को 30 जनवरी से पहले पहले, कल दिनांक 25 जनवरी से स्टार्ट होकर और 30 जनवरी से पहले पहले सभी जिलों में, प्रत्येक ज़िले में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रक्रिया पूर्ण हो जाएगी। हालाँकि प्रत्येक ज़िले ने डीवी की डेट अलग-अलग दी है, तो जिस भी अभ्यर्थी का चयन जिस ज़िले में हुआ है वो उस जिला शिक्षा अधिकारी कार्यालय में कॉल करके उससे जानकारी प्राप्त कर ले कि उनका डीवी किस डेट से शुरू होने वाला है। यहाँ पर कुछ ज़िलों की जानकारी मुझे मिली है और यहाँ पर लिखा हुआ है कि सूची के आधार पर जिला परिषद 30 जनवरी तक डीवी सत्यापन करेगा। ये इन्फॉर्मेशन बांसवाड़ा ज़िले की है। इसके बाद में शिक्षक भर्ती 2018 में बीकानेर ज़िले को मिले बयासी टीचर और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन 27 व 28 जनवरी को। और वापस से वही काउंसलिंग डेट क्या रहेगी इनकी भी पाँच एंड छः फरवरी, एवं काउंसलिंग के बाद जो पोस्टिंग डेट रहेगी वो सात से नौ फरवरी। इन तीनों दिनों में किसी भी दिन ज्वाइनिंग ऑर्डर प्रोवाइड किए जाएँगे। इसके बाद में यहाँ पर बाड़मेर ज़िले में जो काउंसलिंग डेट है, सॉरी बाड़मेर ज़िले में जो डीवी डेट है वो है 28 जनवरी व 29 जनवरी तथा 30 जनवरी और 31 जनवरी। तो बाड़मेर में चार दिवस तक डीवी चलेगा 28 जनवरी से 31 जनवरी तक, और उनके लिए यहाँ पर रोल नंबर की सूची प्रोवाइड कर रखी है कि 28 जनवरी को मेरिट क्रमांक डब्ल्यू एल बाईस हज़ार नवासी से बाईस हज़ार छः सौ तीस। इसके बाद में इसी डेट को 29 जनवरी को मेरिट क्रमांक बाईस हज़ार छः सौ इकतीस से बाईस हज़ार नौ सौ इकहत्तर और तीस जनवरी को अंग्रेजी, हिंदी, संस्कृत शिक्षकों को मौका दिया जाएगा और इसी तरह इकतीस जनवरी को गणित, विज्ञान व सामाजिक विज्ञान के अभ्यर्थियों को मौका दिया जाएगा। इसके बाद में अगला जिला है आपके लिए, यहाँ पर बीच में एक अलग इन्फॉर्मेशन आ गई है कि जिस प्रकार से जीडीएस का रिजल्ट आ चुका है उनको फरवरी में ज्वाइनिंग प्रोवाइड की जाएगी। और वापस से अगले ज़िले की बात करते हैं अपन, अध्यापक सीधी भर्ती के लिए सिरोही जिलों सिरोही ज़िले से 25 जनवरी से 30 जनवरी के मध्य इन सभी अभ्यर्थियों का डीवी करवाया जाएगा। तो ये प्रथम लेवल व द्वितीय लेवल के लिए अलग अलग तिथि होगी, इसके बारे में जानकारी नहीं दी गई है। तो आप अपने जिला स्तर पर जहाँ पर आपका जिला कार्य, जिला शिक्षा अधिकारी कार्यालय है, वहाँ पर कॉल करके इस बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इसके बाद में यहाँ पर बीकानेर से एक और इन्फॉर्मेशन है, इसमें क्या दे रखा है कि वही 27 व 28 जनवरी को डीवी होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद में आगे की प्रक्रिया चलेगी। और अगली खबर है यहाँ पर कोटा से, कोटा ज़िले के जो अभ्यर्थी हैं, जिन अभ्यर्थियों का चयन कोटा ज़िले में हुआ है, उनका डीवी 27 जनवरी को किया जाना है जिला शिक्षा अधिकारी कार्यालय गुमानपुरा में। और उसके बाद में जिस प्रकार से पाँच व छः फरवरी को इनकी काउंसलिंग होनी है और सात, आठ व नौ फरवरी को इनको ज्वाइनिंग ऑर्डर प्रोवाइड किए जाएंगे। तो आगामी फिफ्टीन डेज में इनको ज्वाइनिंग प्राप्त करनी होगी। अगली अपडेट है बाड़मेर से। बाड़मेर से मैं आपको पहले जानकारी प्रोवाइड कर चुका हूँ। इसके बाद में बीकानेर से भी यहाँ पर वापस एक और अपडेट है कि बीकानेर से जिस प्रकार से 27 व 28 तारीख को डीवी होगा, उसके बाद में 31 से 2 फरवरी तक जिला परिषद की ओर से जिला शिक्षा अधिकारी को प्रारंभिक, जिला शिक्षा अधिकारी प्रारंभिक को अंतिम सूची प्रोवाइड की जाएगी। उसके आधार पर वो विद्यालयों में शिक्षा, विद्यालयों में अभ्यर्थियों को काउंसलिंग के माध्यम से कार्यालय आवंटित किया जाएगा। इसके बाद में यहाँ पर कार्यालय जिला शिक्षा परिषद कोटा, सॉरी, कार्यालय जिला शिक्षा परिषद चित्तौड़गढ़ से इंफॉर्मेशन है कि इसमें 27 जनवरी 2021 को प्रातः 10 बजे, 27 जनवरी 2021 को प्रातः 10 बजे लेवल प्रथम एवं द्वितीय लेवल के अंग्रेजी, हिंदी और संस्कृत वाले अभ्यर्थी और 28 जनवरी को विज्ञान और सामाजिक अध्ययन वाले लेवल टू वाले अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा। इसके बाद में एक और इन्फॉर्मेशन यहाँ पर है, कार्यालय जिला परिषद अजमेर से यहाँ भी अभ्यर्थियों को, इन सत्तावन अभ्यर्थियों का चयन हुआ है, उन सभी अभ्यर्थियों को 27 जनवरी को प्रातः 10 बजे जिला परिषद कार्यालय में बुलाया गया है और 27 जनवरी 2021 को इन सभी अभ्यर्थियों का डीवी होगा। उसके बाद में जो आगे प्रोसेस है, मैंने आपको प्रोवाइड की थी कि जिला शिक्षा परिषद, जिला परिषद कार्यालय द्वारा जिला शिक्षा अधिकारियों को अंतरिम सूचना प्रोवाइड की जाएगी। उस सूची के माध्यम से जिला शिक्षा अधिकारी जो भी क्रियाविधि करेगा, उसमें सबसे पहले काउंसलिंग के माध्यम से अभ्यर्थियों को विद्यालय या कार्यालय चूज़ करने का मौका मिलेगा और ये प्रक्रिया पाँच फरवरी से छः फरवरी तक चलेगी। उसके बाद में सात फरवरी से नौ फरवरी तक सभी अभ्यर्थियों को चूज़ किए गए कार्यालय में आवंटित कर दिया जाएगा और उस पद स्थापन आदेश के साथ ही अभ्यर्थियों को नौ फरवरी से आगामी फिफ्टीन डेज़ के अंदर अंदर ज्वाइनिंग प्राप्त करनी होगी। इस प्रकार जो भी सूचनाएँ मुझे यहाँ मिली हैं, जिस भी ज़िले की मैंने आपको प्रोवाइड कर दी हैं और बाकी ज़िलों की जो सूचनाएँ नहीं आई है, वो सभी अपने जिला शिक्षा अधिकारी या जिला परिषद कार्यालय में कॉल करके वहाँ से ये सूचना कलेक्ट कर कर सकते हैं। और इसके अलावा भी आप चाहे तो जिला शिक्षा अधिकारी की जो वेबसाइट है, अपने अपने जिला शिक्षा अधिकारी की वेबसाइट पर या फिर डायरेक्टर सेकेंडरी एजुकेशन डीएसी की वेबसाइट से जाकर वहाँ पर भी आपको डीओ ऑफिस की वेबसाइट मिल जाएगी। वहाँ पर आप इस प्रकार की समस्त जानकारियाँ प्राप्त कर सकते हैं। और जिस प्रकार से आप कह रहे थे, बहुत सारे अभ्यर्थी इस बात की मांग कर रहे थे कि स्क्रूटनी फॉर्म कहाँ मिलेगा तो मैं Telegram Channel पर स्क्रूटनी फॉर्म की जानकारी प्रोवाइड कर चुका हूँ और स्क्रूटनी फॉर्म की जो पीडीएफ है वो भी प्रोवाइड कर चुका हूँ। हालाँकि वो स्क्रूटनी फॉर्म आरपीएससी का है, जिला शिक्षा माध्यमिक बीकानेर से कोई स्क्रूटनी फॉर्म वेबसाइट पर नहीं दे रखा है तो वो आरपीएससी कार्यालय से जो स्क्रूटनी फॉर्म मिला था उसी को मैंने आपको प्रोवाइड किया है। अगर आपको अपने स्तर पर डीईओ कार्यालय या फिर माध्यमिक शिक्षा निदेशक बीकानेर से कोई डी स्क्रूटनी फॉर्म मिलता है तो आप उस स्क्रूटनी फॉर्म को भर कर तीन कॉपियों में जमा रखें, ताकि एक कॉपी आपके पास रहे, बाकी दो कॉपियों में से एक कॉपी आपको डीईओ कार्यालय में और एक कॉपी आपको अपने विद्यालय में जहाँ आपको, जहाँ पर आपको पद स्थापित किया जाएगा वहाँ पर जमा करनी होगी। तो इसके लिए आप स्क्रूटनी फॉर्म की पीडीएफ प्राप्त करने के लिए मैंने यहाँ एक Telegram Channel का लिंक दूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से आप ज्वाइन करके उसको प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद।